हेलो दोस्तों, मैं लेके आऊँ आपके सामने फिर से न्यू इंटरेस्टिंग सी वीडियो। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग जो अपनी स्क्रीन के अंदर देख रहे हो, जैसे ये बनी बंडल हो गया या फिर और कोई भी 3D model आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो Prisma 3D के अंदर और उसे इंपोर्ट कैसे कर सकते हो और उसके अंदर टेक्सचर कैसे दे सकते हो, ये सारी चीज़ की सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ मैं आज इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है उन सभी सभी लोगों के लिए जिनको ये चीज़ें नहीं आती। तो तो इस वीडियो को ज़रूर सबसे पहले लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो, ठीक है। तो बिना किसी देरी के तो मैं आपको पहले बता दूँ, ये जो आप मॉडल देख रहे हो इसको डाउनलोड कैसे करते हैं और या फिर इसके अलावा कोई भी और मॉडल हो आप उसको कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि तो Free fire से रिलेटेड का वो हो गया, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे लिख लेना है F F three D model. F F three D model लिख दोगे तो आप ऐसे मतलब जो Free fire से रिलेटेड जितने भी मॉडल है वो सारे के सारे आपके सामने शो हो जाएंगे। जैसे कि ये आप से देख सकते हो, ये जो बुया पास के बंडल है, ठीक है, और ये बनी बंडल है। तो मैंने ये वाला वाइट ट्रिपल फोर वाला बनी बंडल मैंने लिया और मैंने इसे डाउनलोड कर लिया था। तो डाउनलोड कैसे करना है, सिंपली आप सबसे पहले इसको यहाँ पे इस वेबसाइट के अंदर आप रिव्यू भी कर सकते हो, आगे पीछे ऊपर नीचे देख सकते हो। ये इसका एडवांस फीचर है इस वेबसाइट का। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो। फिर उसके नीचे जो आप देख रहे हो कि यहाँ पे डाउनलोड का भी ऑप्शन है, डाउनलोड 3D, और यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है ये वाला GLTF के नाम से, ठीक है। इसके सामने वाले डाउनलोड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और अपना डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और डाउनलोड कर लेने के बाद आप सभी को क्या करना है, अपना जहाँ पे जो आपकी फ़ाइल है उसके अंदर फोल्डर के अंदर आपका ये डाउनलोड हो चुका होगा, ठीक है। वो वाला अपना फोल्डर खोलना है हैं और इस फाइल को क्या करना है, एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट कैसे करोगे, इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे साइड में देखो, नीचे देखो एक्सट्रैक्ट हेयर का आ रहा है, आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इससे ऊपर वाला जो फोल्डर है, जैसे टेक्सचर का आ गया, तो वो आपके सामने शो हो जाएगा। तो टेक्सचर जब आ जाएंगे तो आप देख सकते हो इसके अंदर टेक्सचर की जितनी पिक है सारी आ चुकी है। अच्छा, फिर इसके बाद आपको दोबारा से अपना Prisma 3D को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद अपना, जैसे कि पहले तो मैं इसको हटा देता हूँ और दोबारा से इसको इंपोर्ट करके दिखाता हूँ इंपोर्ट कैसे करते हैं। तो सबसे पहले बिल्कुल साइड में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद 3D import पे ओके करेंगे। करने के बाद अपना जेड आर्चिवर को ओपन कर लेंगे। करने के बाद फिर हम आ जाएंगे नीचे जहाँ पे आपकी डाउनलोड वाली फाइल है उस पर ओके कर लेंगे, ठीक है। और उस जिप वाली फाइल पे ओके करने के बाद scenes dot G L T F पे ओके करना है। ओके करने के बाद आपका ये वाला जो, जो बनी बंडल है ये आ जाएगा। अब इसके अंदर एक चीज़ की कमी रहेगी, वो है आ, हमारा टेक्सचर देना। तो टेक्सचर देने के लिए आप इसके सिर पे क्लिक करेंगे और टेक्सचर टेक्सचर वाले ऑप्शन पे ओके करने के बाद आप साइड में देखोगे कि यहाँ पर हमारा गैलरी का ऑप्शन आ जाएगा। गैलरी के ऑप्शन पे ओके करोगे तो हमारे जो टेक्सचर है वो आपको दे देना है। तो यहाँ पे जैसे कि टेक्सचर इसका ये सेकंड वाला है तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो सेकंड वाले पे इसका सिर का जो टेक्सचर है वो आ गया है। अब जैसे मैं बॉडी पे क्लिक करता हूँ, बॉडी पे क्लिक पे करने के बाद फिर टेक्सचर पे क्लिक करता हूँ, टेक्सचर पे फिर गैलरी और अपने टेक्सचर वाले इमेज पे जाता हूँ जहाँ पे हमारे टेक्सचर थे और सिंपली मैं बॉडी का भी दे देता हूँ, ठीक है। अच्छा, फिर पेंट पे क्लिक करेंगे, फिर टेक्सचर पे ओके करेंगे। करने के बाद फिर गैलरी में, गैलरी पे जाने के बाद नीचे आएंगे और हमारे टेक्सचर वाले एल्बम के अंदर जाके हमारे टेक्सचर वाले ऑप्शन जो है इसका पेंट का उस पर ओके कर देंगे तो हमारा पेंट का भी टेक्सचर लग जाएगा। फिर शूज़ पे क्लिक करेंगे, करने के बाद फिर हम मेटल पे क्लिक करने के बाद टेक्सचर पे ओके करेंगे। करने के बाद गैलरी में जाएंगे दोबारा से और फिर थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे हमारा जो जहाँ पे टेक्सचर है फिर हम अब इसके शूज़ के भी टेक्सचर दे देंगे। तो शूज़ के टेक्सचर ये थर्ड वाले हैं तो मैं दे देता हूँ। देने के बाद हमारा बनी बंडल बिल्कुल हो चुका है तैयार। तो फाइनली आप लोगों ने अगर सीख लिया है, आप लोगों ने सीख लिया होगा क्या कि डाउनलोड कैसे करते हैं, ठीक है, 3D model को। अच्छा, फिर उसको इंपोर्ट कैसे करते हैं, इंपोर्ट करने के बाद आप लोग उसके अंदर टेक्सचर कैसे दे सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को।